क्या कभी आपके साथ ऐसा हुआ है कि एक घंटे में chocolate cake आपको देना है और chocolate cake बनाने में हो गई ऐसी गड़बड़? एक मेरी चूक और गर्मी की मार से केक हुआ बेकार, लेकिन उसे मैंने कैसे ठीक किया इस वीडियो में आप देखेंगे। यहाँ पे मैंने एक कप प्रीमिक्स लिया है जो कि 160 ग्राम के करीब है और उसमें हाफ कप के बराबर थोड़ा सा कम पानी डाला है और वन टीस्पून रिफाइंड ऑयल डालकर मैंने अच्छी तरीके से इसे मिक्स कर लिया है। वन और टू स्पीड पे ही इसे चलाना है, मिक्स करना है और एक से दो मिनट में ये अच्छी तरीके से मिक्स हो जाएगा। दोस्तों, मैंने ओटीजी को प्रीहीट होने के लिए छोड़ दिया है 160 डिग्री पे और 160 डिग्री पे ही इसे 40 मिनट के लिए बेक करने वाली हूँ। आप कुकर या कढ़ाई का भी यूज़ करके बेक कर सकते हैं। यहाँ पे मैंने सिक्स इंच का केक टिन लिया है और इसमें पार्चमेंट पेपर लगा दिया है। उससे पहले मैंने इसमें रिफाइंड ऑयल लगाया था। पार्चमेंट पेपर लगाने के बाद मैंने सारे बैटर को इसमें डाल दिया है और टैप भी कर दिया है। अब इसे मैं बेक कर लूँगी। बेक करने के बाद ये पूरी तरीके से ठंडा हो गया है और इसे मैं अब कट करूँगी तीन लेयर में। ये केक मेरा स्कूल में जाना था और इसे मुझे सवा सात बजे सुबह देना था, इसीलिए मैंने इसे रात में क्रम कोट कर लिया था। क्रम कोट तो मैंने रात में ही किया, लेकिन इसी की सुबह आइसिंग करके और मुझे केक को डिलीवर भी करना था। आज मैंने ट्रोपोलाइट्स के truflite से गनाश नहीं तैयार किया था और मैंने यहाँ पे एक छोटी सी मिस्टेक कर दी थी कि मैंने मेज़र नहीं किया था अमूल फ्रेश क्रीम और चॉकलेट को। तो पहली यहाँ पे मेरी इससे मिस्टेक हुई बहुत बड़ी कि मैंने मेज़र करके नहीं लिया। मैंने अंदाजे से ही dark compound और अमूल फ्रेश क्रीम को लिया और उससे मेल्ट करके और इसे केक के लिए तैयार किया। दोस्तों, मेरी तरह आप गलती ना करें, कभी भी चॉकलेट गनाश तैयार करना हो तो आप वेट करके लें, जितना गनाश ले बनाना है उसके हिसाब से आप dark compound और अमूल फ्रेश क्रीम लें। जितना dark compound लेंगे उससे आधा अमूल फ्रेश क्रीम लेंगे। मैंने यहाँ पे फर्स्ट लेयर पे पानी से सोक कर दिया था और उसके बाद मैंने गनाश मिक्स किया हुआ क्रीम लगा दिया। साथ में मैंने थोड़ा सा गनाश और चोको चिप्स भी लेयर पे लगा दिया है। दूसरे लेयर को भी मैं पानी से सोक कर लूँगी और इसके ऊपर भी क्रीम लगा दूँगी और साथ में गनाश और चोको चिप्स डाल दूँगी इसके ऊपर। मैं हमेशा ट्रोपोलाइट का truflite से ही गनाश तैयार करती हूँ, लेकिन आज बाई चांस मेरे पास नहीं था और ऑर्डर अचानक आ गया, तो इसके लिए मैंने अमूल फ्रेश क्रीम का यूज़ किया है।
truflite का truflite का जो गनाश तैयार होता है वो काफ़ी अच्छा होता है, बेकरी के स्टाइल में होता है, अमूल फ्रेश क्रीम से भी काफ़ी अच्छा बनता है। लेकिन जो truflite का truflite यूज़ करते हैं वो जानते हैं कि उसकी क्वालिटी क्या होती है और कितना परफेक्ट बेकरी स्टाइल वो केक बनता है। मैंने इसे क्रम कोट कर लिया है और मैं इसे क्लीन रैप से अच्छी तरीके से रैप करने के बाद फ्रिज में ऐसे ही छोड़ दूंगी ढककर। आप देख सकते हैं मैंने किस तरीके से क्लीन रैप करने के बावजूद भी केक के टिन से इसे ढक दिया था। सुबह के साढ़े पाँच बज रहे हैं और जहाँ देना है स्कूल में वहाँ पे स्कूल साढ़े सात से लगता है, लेकिन जिनको देना है उन्होंने सवा सात बजे ही मुझे केक मांगा है। तो उसके लिए मैं अभी उठ गई हूँ और फाइनल आइसिंग करने वाली हूँ। तो इसके लिए मैंने क्रीम को अच्छी तरीके से केक के ऊपर रख दिया है और इसे टर्न टेबल घुमाते हुए साइड में क्रीम लाऊंगी और उसी से साइड में भी अच्छी तरीके से कवर कर लूँगी। जो भी एक्स्ट्रा क्रीम होगा मैं इस तरीके से निकालती जा रही हूँ। बहुत जल्दी जल्दी फटाफट फिनिशिंग देनी है हमें। और यहाँ पे मैंने एक नए स्क्रैपर का यूज़ किया है इस तरीके का, लेकिन अभी तो हमारा केक आप देखेंगे कि कैसे गड़बड़ हो जाएगा केक में और उसके बाद मैं कैसे उसकी फिर से आइसिंग करूँगी और फिनिशिंग दूँगी। केक को सेट होने के लिए फ्रिज में मैंने रख दिया है और यहाँ पे न्यूट्रल ग्लेज और वाइट कलर मिक्स करके मैं वाइट ग्लेज तैयार करूँगी, जो कि थोड़ा सा मैं केक के ऊपर डिज़ाइन बनाने के लिए यूज़ करूँगी। ये अभी बहुत गाढ़ा है, इसमें थोड़ा सा मैं पानी मिक्स करके और ड्रिपिंग कंसिस्टेंसी में लेकर आऊँगी। दोस्तों अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को ज़रूर से ज़रूर लाइक और शेयर करें, ताकि जिनसे भी इस तरीके से गड़बड़ हो वो किस तरीके से केक को संभाल सकते हैं वो देख सकते हैं, इस वीडियो से काफ़ी कुछ सीख सकते हैं। तो वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक और शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो, और हाँ बेल आइकन ज़रूर दबाएं। अभी तक तो दोस्तों सब कुछ ठीक चल रहा है और मैंने इस पे अच्छी तरीके से कोट कर दिया है चॉकलेट से। इसके ऊपर मैंने जो वाइट ग्लेज बनाया था वो भी डाल दिया और टूथपिक की सहायता से इस पे डिज़ाइन भी बना दूंगी। लेकिन अब जो होने वाला है वो बहुत बड़ा मिस्टेक होने वाला है, जो कि मेरी एक गलती से हुआ, क्योंकि मैंने चॉकलेट गनाश बनाने में चॉकलेट और अमूल फ्रेश क्रीम को मेज़र करके नहीं लिया, अंदाजे से ले लिया, जिसके कारण आप देख सकते हैं गर्मी भी काफ़ी है। उसके कारण ये चॉकलेट गनाश जो है जिससे मैंने फ्लावर बनाया, रोजेट बनाया, वो नीचे मेल्ट होकर आ रहा है। तो गर्मी बहुत ज़्यादा है दोस्तों, गर्मी के कारण मेरे केक का हाल हुआ बुरा और मेरे समझ में ही नहीं आ रहा था कि मैं अब कैसे इसे सेट करूँ, क्योंकि थोड़ी देर में मुझे केक देना भी है। तो उसके बाद मैंने सोचा कि चलो ट्राई तो करना ही है, तो इसके लिए मैंने स्क्रैपर लिया और जितना एक्स्ट्रा चॉकलेट इस पे था मैंने स्क्रैपर की मदद से हटा लिया, क्योंकि बहुत ज़्यादा चॉकलेट भी अच्छा नहीं लगता। उसके बाद उसी गनाश को मैंने थोड़ा सा मेल्ट किया दस सेकेंड के लिए और उसके बाद मैंने फिर से केक के ऊपर डाला और इसको चारों तरफ केक के ऊपर फैला लेना है। इस समय मैं कुछ सोच ही नहीं पा रही थी कि मुझे केक देना है थोड़ी देर में और मेरा केक बिगड़ गया है, मैं क्या करूँ, कौन सा डिज़ाइन बनाऊँ, कुछ भी दोस्तों समझ में नहीं आ रहा था। लेकिन मैं फिर भी काम करती जा रही थी और उसके बाद धीरे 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 मैंने जितना एक्स्ट्रा चॉकलेट था उसको हटाती भी गई, क्योंकि ओवर चॉकलेट नहीं लगना चाहिए। और उसके बाद जो बचा हुआ वाइट ग्लेज मैंने बनाया था उसको मैंने इस तरीके से केक के ऊपर डाला और केक के ऊपर डालने के बाद मैंने टूथपिक से इस तरीके से डिज़ाइन बनाया और बनाने के बाद इसका जितना भी एक्स्ट्रा चॉकलेट आप देख रहे हैं नीचे गिरा हुआ, नीचे जितना भी एक्स्ट्रा चॉकलेट गिरा है उसे मैं हटाकर इसको फिनिश कर दूंगी, इसको अच्छी तरीके से क्लीन कर लूँगी। इसके बाद मैं केक को 10 से 15 मिनट के लिए फ्रिज में सेट होने के लिए छोड़ दूंगी। सेट होने के बाद मैं इस तरीके से नूर के एट नंबर नोज़ल से मैं इस तरीके से डिज़ाइन बनाती जा रही हूँ, क्योंकि ऊपर डिज़ाइन बनाना अब मुझे अच्छा नहीं लग रहा था। मैं सोच नहीं पा रही थी कि किस तरीके का डिज़ाइन बनाऊँ, कहीं फिर से बिगड़ गया तो अभी मुझे केक देना है तुरंत। तो इसके कारण मैंने साइड में क्रीम से ही डिज़ाइन बनाया और इस डिज़ाइन के ऊपर एक एक चोको चिप्स इस तरीके से लगा दिया और आप देख सकते हैं कि बिगड़ा हुआ केक किस तरीके से संभल गया। तो दोस्तों कैसा लगा मेरा आइडिया? मैं आज बहुत बुरी तरीके से डर गई थी कि मेरा केक बिगड़ गया, अब मैं क्या करूं। मैं गनाश भी तैयार नहीं कर सकती थी तुरंत, और गनाश तैयार भी कर लेती तो वो सेट नहीं होता सही तरीके से। और यहाँ पे मैंने गार्निशिंग पहले से बना कर रखी थी और उसको मैंने यहाँ लगा दिया है। इस गार्निशिंग को कैसे बनाते हैं अगर आपको जानना है तो मेरे चैनल पे इसकी वीडियो है, मैं लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, आप वहाँ से देख सकते हैं। केक मेरा रेडी हो गया है और मैंने इसे थोड़ी देर के लिए पैक कर दिया, सेट हो गया। अब मैं इसे पैक करके लेकर जा रही हूँ।